एक जंगल में एक हाथी और एक बक्री रहते थे। दोनों बहुत पक्के दोस्त थे। दोनों साथ में मिलकर हर दिन खाने की तलाश करते और साथ में ही खाते थे। एक दिन दोनों खाने की तलाश में अपने जंगल से बहुत दूर निकल गए। वहां उन्हें एक तालाब दिखाई दिया उसी तालाब के किनारे एक बेर का पेर था बेर का पेर देखकर हाथी और बकरी बहुत खुश हुए वह दोनों बेर के पेर के पास गए फिर हाथी ने अपनी सून से बेर के पेर को जोर से हिलाया और जमीन पर धेर सारे पके हुए बेर गिरने लगे बकरी जल्दी जल्दी गिरे हुए बेरों को इक्था करने लगी सयोगवश उसी बेर के पेर पर एक चिडिया का घोसला भी था जिसमें चिडिया का एक बच्चा सो रहा था और चिडिया दाने की खोज में कहीं गई हुई थी बेर का पेर जोर से हिलाने के कारण चिडिया का बच्चा घोसले से बाहर तालाब में गिर पड़ा और दूबने लगा चिडिया के बच्चे को डूपता हुआ देखकर उसे बचाने के लिए बकरी तालाब में कूद गई लेकिन बकरी को तैरना नहीं आता था इस वज़े से वह भी तालाब में डूबने लगी बकरी को डूपता हुआ देखकर हाथी भी तालाब में कूद गया और उसने चिडिया के बच्चे और बकरी, ढोनों को डूबने से बचा लिया। इतने में चिडिया भी वहां पर आ गई थी और वहां अपने बच्चे को सही स्लामत देखकर बहुत खुश हुई। उसने हाथी और बक्री को इसी तालाब और बेर के पेड़ के पास रहने के लिए कहा, तब से हाथी और बक्री भी चिडिया के साथ उस बेर के पेड़ के नीचे रहने लगे, कुछ ही दिनों में चिडिया का बच्चा बड़ा हो गया, चिडिया अपने बच्चे के साथ जंग प्रफल में किस पेड़ पर फल लगे हैं इसकी जानकारी देपी थी इस तरह हाथी बकरी और चिडिया मजे में रहते और ठाते पीते थे कहानी से सीख हमें किसी का बुरा नहीं करना चाहिए अगर हमारी गलती से किसी को परेशानी होती है तो उस गलती को सुधाना चाहिए और मनमुटाव दूर करते हुए एक दूसरे की मदद करनी चाहिए